झूठ, बैंकों को लेकर झूठ, कर्मचारियों को भी भड़काने के प्रयास हुए। हौसला तो इतना बढ़ गया कि कल सदन को भी गुमराह करने का प्रयास हुआ।
फंसाया। सही बात। इस बजट में अग्निवीरों के पेंशन के लिए एक रुपया नहीं है। आप अपने आप को देशभक्त कहते हो, मगर जब अग्निवीरों की मदद करने की बात आती है, जवानों को पैसा देने की बात आती है, तो बजट में आपको एक रुपया नहीं दिखाई देता। उनकी पेंशन के लिए एक रुपया आपने नहीं दिया। तो उनको आपने उनको आपने अग्निवीर के चक्रव्यूह में फंसाया। सब पहले भी डिफेंस मिनिस्टर ने कहा था कि शहीद अग्निवीर परिवारों को कॉम्पनसेशन दिया गया है, और उन्होंने कहा, हाउस में कहा कि एक करोड़ रुपया कॉम्पनसेशन दिया गया है, मगर सर वो गलत था। सर उस शहीद परिवार को इंश्योरेंस दिया गया था, कॉम्पनसेशन नहीं दिया गया था। सर मैं मैं ये कहना चाहता हूं, सर ये सर ये सच है सर। और सर भाषण के एकदम बाद सर कॉम्पनसेशन गया था सर।
आप नो।
सर ये सच्चाई है सर, इसको कोई नकार नहीं सकता, ये सच्चाई है सर।
माननीय
लेकर के झूठ, एलआईसी को लेकर के झूठ, बैंकों को लेकर झूठ, कर्मचारियों को भी भड़काने के प्रयास हुए। हौसला तो इतना बढ़ गया कि कल सदन को भी गुमराह करने का प्रयास हुआ। कल अग्निवीर को लेकर सदन में झूठ बोला गया। कल यहां भरपूर असत्य बोला गया कि एमएसपी नहीं दिया जा रहा।
संसद में आखिरकार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जुबान पर कर्मचारियों का नाम आ ही गया। भले ही वो विपक्ष पर बरसे हों, लेकिन ये तो तय हो गया, ये तो साफ हो गया, आज क्लियर हो गया कि जो कर्मचारी पेंशन धारकों की गूंज है वो मोदी सरकार के कानों में जूं की तरह रेंग गई है। और अब ये मुद्दा इतना उठ गया है कि मोदी सरकार, खुद पीएम मोदी भी इससे फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं और उनका ये भाषण साफ तौर पर यही जाहिर करता है।
जी हाँ दोस्तों, एक बार संसद का ये भाषण सुने। इससे पहले राहुल गांधी ने अपने संसदीय भाषण में कर्मचारियों की, पेंशन धारकों की, अग्निवीरों की पेंशन का मुद्दा उठाया था और सरकार को घेरते हुए कहा था कि इस बजट में पेंशन के लिए एक रुपया तक नहीं है और इस पर पीएम मोदी जी कह रहे हैं कि ये कर्मचारियों को बरगलाने का काम करें। सैयद दानिश इमरान जी ने अपने यहाँ पर फेसबुक हैंडल के माध्यम से लिखा है कि आखिरकार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जुबां पर कर्मचारियों का नाम आ ही गया। पिछले दिनों तमाम बड़े और छोटे विपक्षी दलों के सांसद नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी जी, सपा मुखिया अखिलेश यादव जी, आजमगढ़ से वरिष्ठ सपा सांसद धर्मेंद्र यादव जी सहित दर्जनों सांसदों द्वारा लोकसभा एवं राज्यसभा में पैरामिलिट्री जवानों सहित देश भर के कर्मचारियों की पुरानी पेंशन यानी ओपीएस बहाली की मांग की गई। साथ ही सरकारी संस्थानों का निजीकरण बंद करने की भी जोरदार मांग उठी। सांसदों ने अग्निवीर मुद्दे भी जोर शोर से उठाया और कहा ये योजना बंद होनी चाहिए। आदरणीय पीएम ने कहा कि विपक्ष एच एल और तमाम जो जितनी भी हमारी संस्था है उन संस्थाओं पर झूठ फैला रहा है, जबकि सच ये है कि एलआईसी की बड़े हिस्सेदारी प्राइवेट प्लेयर्स की बेची गई थी और शेयर बाजार आधारित कर्मचारियों का एनपीएस का पैसा एलआईसी के पास जा रहा है, क्योंकि एलआईसी एनपीएस के चार फंड मैनेजर में से एक है और एनपीएस कानून में लिखा है अगर फंड मैनेजर कंपनी दिवालिया हो गई तो वो फंड कंपनी मैनेजर कंपनी या फिर भारत सरकार कर्मचारियों का एनपीएस का जमा पैसा लौटाने को बाध्य नहीं है और कर्मचारियों ने अपनी ही मौत के इस दस्तावेज पर दस्तखत भी किया है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आपने कर्मचारियों की बात तो की लेकिन उनके हक और अधिकार की बात नहीं की। आपकी आपने विपक्षी सांसदों द्वारा पैरामिलिट्री जवानों सहित लाखों लाख कर्मचारियों की सामाजिक सुरक्षा, उनके जीवन मरण के क्वेश्चन ओपीएस अर्थात पुरानी पेंशन पर कोई जवाब नहीं दिया। क्या आपको नहीं लगता कि देश सीमाओं पर जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान से लेकर 50 डिग्री सेल्सियस तापमान पर देश और देशवासियों की रक्षा सुरक्षा करने वाले पैरामिलिट्री जवानों को ओपीएस मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? आप तो राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो पैरामिलिट्री जवानों को पुरानी पेंशन और शहीदी दर्जा न देना कौन सा राष्ट्रवाद है? देश भर का लाखों लाख कर्मचारी आम बजट की तरफ टकटकी लगाए देख रहा था कि इस बार उनकी बुढ़ापे की लाठी ओपीएस बहाल होगी और ये उसका अधिकार भी है। जीवन भर देश की सेवा करने वाला कर्मचारी ओपीएस से महरूम है, जबकि करोड़पति सांसद विधायकों को एक नहीं, दो नहीं, चार चार ओपीएस मिल रहे हैं। साथ में वर्तमान पद का वेतन, भत्ता, लग्जरी सुविधाएं, गाड़ी, बंगला, सब कुछ फ्री। आप ही बताएं प्रधानमंत्री जी, क्या ये देश भर के कर्मचारियों के साथ साथ पैरामिलिट्री जवानों के साथ अन्याय नहीं है?
एक देश दो विधान कैसे हो सकता है? सांसदों विधायकों के बाद मात्र सेना के तीनों विंग के जवानों को पुरानी पेंशन मिल रही थी, लेकिन अग्निवीर स्कीम के बाद वो भी बंद हो गई। इतना ही नहीं, अग्निवीर को कोई पेंशन मिलना तो दूर की बात, उनकी नौकरी ही चार साल की कर दी। उसके बाद वो बिना पेंशन अपने घर बेरोजगार होकर लौट जाएँगे। माननीय प्रधानमंत्री जी, आपसे हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि देश की रक्षा के लिए जान न्यौछावर कर सर्वोच्च बलिदान देने वाले अर्धसैनिक बल के जवानों अर्थात पैरामिलिट्री जवानों सहित देश भर के कर्मचारियों की ओपीएस पुनः बहाल की जाए। सांसद विधायक चार ओपीएस ले कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जीवन भर देश की सेवा करने वाला पैरामिलिट्री का जवान और कर्मचारी एक भी ओपीएस से वंचित हो जाए, ये कहीं ना कहीं उनके साथ घोर अन्याय है। पिछले दिनों संसद स्तर के दौरान विजय बंधु ने राहुल गांधी, डिंपल यादव समेत कई सांसदों से मुलाकात कर ओपीएस बहाली और निजीकरण समाप्ति का मुद्दा संसद के दोनों सदनों में बुलंदी से उठाने की अपील की, जिसका असर लोकसभा, राज्यसभा में ओपीएस मुद्दे की गूंज से दिखाई दिया और खुद प्रधानमंत्री मोदी के जुबान पर आखिर कर्मचारियों का नाम आ ही गया। वीडियो अपने साथी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी जान सकें कि उनकी हिम्मत, उनकी ताकत आखिर रंग दिखाने लगी है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।